यहाँ पे एक प्लम्बर की कम अज़ कम सैलरी 1200 यूरो है, जो कि ऑलमोस्ट चार लाख बनती है। वीज़ा फीस 77 यूरो है और रेजिडेंस कार्ड बनवाने का अलग से 15 यूरो है, यानी कि आपका टोटल खर्चा 92 यूरोज बनता है। पाँच साल में आप परमानेंट रेजिडेंसी हासिल कर सकेंगे। Hello friend, this is Naveed and welcome back to another video. दोस्तों, अगर तो आप पाकिस्तान या इंडिया से बाहर निकलना चाहते हैं और अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है। मैं आज आपको एक ऐसे मुल्क के बारे में बताने जा रहा हूं जिसका Visa Ratio बहुत ही अच्छा है। वीज़ा फीस जस्ट 77 Euros है और इसके पासपोर्ट की रैंकिंग अलेवेंथ है। It means कि आप एक सौ बयासी यानी कि 182 कंट्रीज़ में वीज़ा फ्री जा सकते हैं। और दोस्तों, इस मुल्क के लिए वीज़ा प्रोसेसिंग टाइम जस्ट 15 से 30 दिन है। और जहां तक पासपोर्ट हासिल करने का ताल्लुक है, आप जस्ट पाँच साल में वहां की पीआर ले सकते हैं। जी तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Slovenia की, जो एक छोटा सा मुल्क है, करेंसी यूरो है और टोटल आबादी जस्ट 2.1 मिलियन है, जो कि पाकिस्तान के एक छोटे से शहर की आबादी के जितनी आबादी है। अगर मैं रावलपिंडी की बात करूं तो रावलपिंडी की टोटल आबादी 2 मिलियन है। दोस्तों, चूंकि आबादी बहुत कम है तो यहाँ पे वर्कर्स शॉर्टेज हमेशा रहती है और इनको बहुत सारे स्किल्ड वर्कर्स की ज़रूरत है। और स्किल्ड वर्कर्स से मेरी मुराद हर वो शख्स है जिसके पास कोई हुनर है, वो यहाँ पे अप्लाई करके जा सकता है और वहाँ पे सेटल हो सकता है। दोस्तों, पाकिस्तान के हालात से तो आप बखूबी वाकिफ़ हैं। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो मुख्तलिफ इदारों में अच्छी सैलरीज ले रहे हैं और वो भी पाकिस्तान को छोड़ना चाहते हैं। आपने मेरी एक वीडियो देखी होगी जिसमें एक दोस्त बता रहे हैं कि वो अपना अच्छा खासा बिजनेस छोड़ के यहाँ पे स्वीडन में आ गए हैं और वो बड़े खुश हैं यहाँ पे। तो इसका मतलब हुआ कि अगर आपने अपने हालात बदलने हैं तो आपको यूरोप या दूसरे फॉरेन कंट्रीज़ का रुख तो करना होगा। दोस्तों, मेरे ख्याल में यूरोप में ये बहुत अच्छा ऑप्शन है जहाँ पे सैलरीज भी कंपेरेटिवली दूसरे यूरोपियन कंट्रीज से बेहतर हैं। अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ इटली, पुर्तगाल, स्पेन या ग्रीस की, तो वहाँ पे जो एवरेज सैलरी रहती है वो 600 से लेके 800 यूरो है। दोस्तों, जैसा कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि एक छोटा सा मुल्क है जिसके चारों अतराफ दूसरे यूरोपियन ममालिक हैं, जिनमें ऑस्ट्रिया, हंगरी, स्विट्ज़रलैंड और इटली शामिल हैं। दोस्तों, चूँकि आपको इन ममालिक में जाने के लिए वीज़ा की ज़रूरत नहीं होगी और अगर आपको इन ममालिक में अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती हैं तो आप यहाँ पे भी जाके अपने कैरियर को स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं उन शोबों की जिनकी Slovenia में सबसे ज़्यादा डिमांड है। में nurses, doctors, drivers, plumbers, electricians, pharmacist, paramedical staff, barbers, gardeners, housekeepers, engineers, IT specialist, chefs, warehouse workers, जिसमें फोकलिफ्ट ऑपरेटर्स भी शामिल हैं, इनको चाहिए।
आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे एक प्लम्बर की कम अज़ कम सैलरी 1200 यूरो है, जो कि ऑलमोस्ट 4 लाख बनती है। मोर ओवर दोस्तों, Slovenia की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे तमाम नेशनलिटीज़ के लोग अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, Slovenia का Visa Ratio इसलिए भी बेहतर है कि यहाँ पे बहुत कम लोग अप्लाई करते हैं। नॉर्मली लोग स्वीडन, डेनमार्क, नॉर्वे या जर्मनी वगैरह का रुख करते हैं। अब आपका सवाल होगा कि हम किस तरह से वहाँ पे जा सकते हैं और किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको तमाम मालूमात मिलेगी कि आप किन वेबसाइट्स पे जाके अप्लाई करेंगे या किन रिक्रूटमेंट एजेंसीज को अप्रोच करके अपनी जॉब हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, अभी हम देखते हैं कि हम किस तरह से Slovenia जा सकते हैं। सबसे पहले तो विजिट के पर्पज़ के लिए आप जा सकते हैं, Visa Ratio बहुत अच्छा है। इस तरह से आप जॉब सीकर Visa पे जा सकते हैं, वहाँ पे जॉब सर्च करके अपने Visa को वर्क परमिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। और थर्डली आप डायरेक्टली वर्क परमिट लेके वहाँ पे जा सकते हैं। आज हम इस वीडियो में वर्क परमिट के मुतल्लिक बात करेंगे। दोस्तों, आपको बताता चलूं कि Visa फीस 77 यूरो है और रेजिडेंस कार्ड बनवाने का अलग से 15 यूरो है, यानी कि आपका टोटल खर्चा 92 Euros बनता है। तो गाइस, Slovenia के वर्क परमिट के लिए सबसे पहले तो आपको एक एम्प्लॉयर ढूंढना होगा, आपको जॉब तलाश करना होगी और सेकेंडली आपको जो डॉक्यूमेंट्स Required हैं वो आपका पासपोर्ट, आपके फोटोग्राफ्स, आपके डिप्लोमा या एक्सपीरियंस लेटर और साथ ही साथ आपको जॉब ऑफर लेटर चाहिए होगा। ये तमाम डॉक्यूमेंट्स आप अपने मुल्क में मौजूद Slovenia के कॉन्सुलेट या एम्बेसी में जाके सबमिट करवा देंगे। पाकिस्तान में इसका कॉन्सुलेट कराची में वाक़ है, तो आपने वहां पे जाके इन डॉक्यूमेंट्स के साथ Visa फीस भी जमा करवा देनी है। दोस्तों, ये तो था कि आप किस तरह से अप्लाई करेंगे, आपका एम्प्लॉयर भी आपके बिहाफ पे अप्लाई कर सकता है। अब बात करते हैं कि आप जॉब कैसे तलाश करेंगे। तो इसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में डिफरेंट लिंक्स दे दूंगा, आप स्क्रीन पे भी देख रहे होंगे डिफरेंट लिंक्स आ रहे हैं। आप इन लिंक्स पे जाके अपनी तालीमी काबिलियत और अपने तजर्बे की बुनियाद पर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और जॉब हासिल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, याद रखें कि जब आप जॉब अप्लाई कर रहे हैं तो आपका सीवी यूरोपियन फॉर्मेट पे बना होना चाहिए और आपका एक ऐसा मोटिवेशनल लेटर होना चाहिए जिसमें कीवर्ड्स हों जो आपकी स्किल्स को दूसरों से डिफ्रेंशिएट करे, ताकि एम्प्लॉयर आपके सीवी को पिक करे और आपको जॉब ऑफर कर दे। इसके लिए किसी कंसल्टेंट के पास जाने की ज़रूरत नहीं, ये सारा काम आप खुद कर सकते हैं। यहाँ पे आपका काम स्टार्ट होता है। आपने कोशिश ये करनी है कि डेली बेसिस पे 4 से 5 एप्लीकेशंस ज़रूर सबमिट करवाएं। विद इन नो टाइम आपको एम्प्लॉयर्स की तरफ से ऑफर्स आना शुरू हो जाएंगी। वंस आपको कोई जॉब ऑफर मिल जाती है तो आप अपनी डॉक्यूमेंट्स के साथ Slovenia के कॉन्सुलेट या एम्बेसी में जाके इन डॉक्यूमेंट्स को जमा करवा सकते हैं और अपना Visa हासिल करके Slovenia आ सकते हैं। उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मुलाकात होती है एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।